आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello, welcome to Doubtnut. तो आज के गिवन क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है when ice is melted the change in internal energy is greater than the heat supplied, why. तो इसमें गिवन क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है जो चेंज इन इंटरनल एनर्जी होती है वो ग्रेटर देन होती है जितनी हमने उसको हीट सप्लाई की है। तो अगर हम अपने सॉल्यूशन में first, first law of thermodynamics की बात करते हैं, लॉ ऑफ THERMODYNAMICS की, तो ये लॉ हमसे कहता है कि अगर हमने किसी सब, किसी सिस्टम को अगर हीट दी है, वो हीट है डी क्यू, तो उसका यूज़ हम दो तरीके से करते हैं। एक तो होता है उसकी इंटरनल एनर्जी बढ़ाने में, साथ में कुछ वर्क करने में, पी डी वी, इसको हम वर्क बोलते हैं। ये हमारा क्या रिप्रेजेंट करता है, हमारा वर्क को, ये हमारा रिप्रेजेंट करता है इंटरनल एनर्जी को, और ये हमारी रिप्रेजेंट करता है हीट को। तो इसमें बोला गया है कि हमने क्या करा है, ये हमारी आइस थी, अब आइस से हमने किस में कन्वर्ट कर दिया, वाटर में, क्या करके, हीट देके। तो इसके द्वारा उसने पूछा है कि जो हमारी डी यू है वो ज़्यादा हो जाती है, हमारी डी क्यू से ज़्यादा हो जाती है। तो ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जो वॉल्यूम ऑफ आइस है वो ग्रेटर देन है वॉल्यूम ऑफ वाटर। तो ये तो हमारा हो गया वी फाइनल, ठीक है, ओ सॉरी, ये हमारा वी इनिशियल है और ये हमारा क्या है, वी फाइनल। और वर्क डी डब्ल्यू का मतलब होता है पी डी वी, इसका मतलब होता है P V of F minus V of I. तो वी ऑफ एफ हमारा ग्रेटर, वी ऑफ एफ जो हमारा, वी ऑफ एफ जो हमारा स्मॉलर है किससे, वी ऑफ आई से। तो ये हमारा क्या निकल के आएगा, negative of P of D V. तो हमारा डी क्यू जो निकल के आएगा वो निकल के आएगा D U minus P D V, ठीक है, इस केस के अंदर में। तो जो हमारा डी यू है वो निकल के आएगा D Q plus P D V. तो आप देख सकते हैं कि जो इंटरनल एनर्जी है, इंटरनल एनर्जी है वो ज़्यादा हो जाएगी किससे, हमारी हीट सप्लाई से, ठीक है। तो हमारा जो एक्सप्रेशन था वो कह रहा था कि आइस मेल्टेड के लिए जो हमारी इंटरनल एनर्जी है वो ज़्यादा हो जानी चाहिए किससे, जितनी हमने उसको हीट सप्लाई की है। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।